हेलो फ्रेंट्स आज की इस फिली वीडियो में हम बात करेंगे अगर आपको यहाँ पे अपनी मोबल की कैमेरा खोलते हैं यह वाली प्रॉब्लम आती है तो कैसे आपको इसको ठीक करना है यही हम इस वीडियो में जालेंगे लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा तो इसको ठीक करने के लिए सबसे पहले अपनी camera के app बंद कीजिए और यासी इसको minimize भी कर दीजिए अपनी camera के app जो है जो है से minimize कर देनी है उसके बाद आपको दो तीन खाम करने हैं सबसे पहले तो अपने phone की camera की उपर long press करके आप जो है इसके app info में चले जाएए या फिर आ आप है इसको ढूल लेना है नीचे आपको यह पर देखी camera लिखा इसके उपर आपको क्लिक करना है जैसे इसके उपर हम क्लिक करेंगे आप है permission बटन पर हमें click करना है और यहाप यह पर की जो permission इसको don't allow करके जो है वापेज allow कर देना है तो यह आप को सबसे पहले कर लेना है उसके बाद आप आपको पैक जाना है और उसके बाद आपको नीचे स्टोरिज वाला option मिल जाएगा इसके उपर आपको क्लिक करके इसका clear data कर लेना है इससे आपका कोई भी photos कोई भी delete नहीं होगा बस app की जो setting एक रिसीट हो जाती है तो clear data या से आपको कर देना है उसके बाद यहाँ पर आपको जो है काफी other option में देखने को मिल जाते है तो यहाँ पर अगर आपने remove permission if app is a new set इसको अगर आपने बंद कर रखाई तो इसको आपको on कर लेना है इसके बाद आपको वापस एपने phone की जो camera है उसको खोल कर देखना है तो आपकी जो camera है वो सही से काम करना start हो जाएगी अगर फिर भी आपकी camera में same camera या फिर camera for android इस वाले आपको अपने phone में install कीजे यहाँ से यह जो है इस सही तरीके से आपके phone में work करेगा और आपको इसी को use कर लेना है अगर आपको वीडियो आपके अच्छी लगती तो वीडियो को लाइक और चैनल को भी सब्सक्राइब दरूर कीजेगा